So Vedic Mathematics Level 1 अब complete हो चुका है तो जिनको भी certificate चाहिए था Level 1 का खास करके ये वीडियो उन लोगों के लिए है तो Level 1 जिसको हम कहते हैं Basic, Basic Level of Vedic Mathematics इसका content क्या है? तो पहली-पहली वीडियो में हमने सीखा specific techniques जहां हमने 6 techniques सीखी थी जो की बहुत ही जादा fast थी जो की orally हम multiplication कर पा रहे थे Second technique जैसे हमारा English Mathematics में traditional method है multiplication का उसी तरीके से Vedic में भी हमारा method है जिसको कहते हैं उर्द्वा तिर्यक सूत्र यानी की criss-cross system of multiplication उसके बाद हमने सीखा अगर कोई perfect number है perfect cube root का number है उसका cube हमें कैसे नकालना है और यह तो हमने देखा तीन सेकेंड में नहीं तीन हो तीन तो छे हो जाता है तीन सेकेंड में भी आप निकाल सकते हैं उसी तरीके से square root भी हमने सीखा कि कितना fast अगर आप traditional method जाएं तो मैंने वीडियो में दिखा है कि 15 step लगते हैं जबकि square root आप again orally भी find कर सकते हैं and finally squaring of numbers भी हमने सीखा so officially सारा content upload हो चुका है आप देख सकते हैं जब भी आपको चाहिए अगर आपको certificate की need है आपको चाहिए आपको लग रहा है अब certificate क्यों लगता है already मैं कई बार बता चुका हूँ jobs में आपको resume चाहिए resume में हमेशा रहता है extra skills, extra achievements, degree लेके तो सब आएं है job के लिए extra क्या किया है तो वहाँ Vedic Mathematics अलग ही impression डालता है ठीक है बहुत बार मैंने series में भी बताया है again आपको बता रहा हूँ तो description में number given है आप certificate के लिए वहाँ contact कर सकते हैं बट पहले आप ये videos देख लीजए को knowledge पुरा का पुरा already upload हो चुका है अब बात रही level 2 Vedic Mathematics की तो level 2 intermediate है ठीक है level 2 intermediate है थोड़ा समझना पड़ेगा यहाँ ऐसे था कि चलो popcorn खाते खाते आपका हो गया गाहने सुनते सुनते आपने कर लिया ठीक है intermediate समझना पड़ेगा उसके बाद apply वैसे होगा like a boss एकदम कुछ attention नहीं बट समझना पड़ेगा तो मुझे कई लोगों ने कहा कि level 1 भी करना है 2 भी करना है तो मेरी उनसे request है यह suggestion है level 1 पहले खतम करो ठीक है level 1 certified कर लो खुद को उसके बाद level 2 पे पहुचो क्यूंकि यह चीज़ें अभी अभी सी ठीक है तो पहले इनको sort out कर दो फिर level 2 start करो ऐसे दोनों करोगे तो फिर थोड़ा problem आ सकती है ठीक है so I hope आपको कोई doubt नहीं होगा अगर doubt है तो most welcome and description में WhatsApp number given है आप वहाँ पर पूच सकते हैं अगर फिर भी आपको कोई queries है तो thank you so much once again I hope सारी जीजे मैंने clear कर दी है